तो welcome है फ्रेंड्स, दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं झारखंड प्राथमिक शिक्षक नियुक्ति 2008 में jharkhand gk से पूछे गए प्रश्न। प्राथमिक शिक्षक मतलब कि जो प्राइमरी क्लास होता है वन टू फाइव, उसमें शिक्षक नियुक्ति हुई थी 2008 में। उसमें झारखंड से कुल पाँच प्रश्न पूछे गए थे। उन्हीं पाँच प्रश्नों को हम देखेंगे और उसका आंसर भी देखेंगे। तो सबसे पहला प्रश्न हमारा आता है कि झारखंड राज्य का गठन कब हुआ। आप सभी को मालूम होना चाहिए झारखंड राज्य का गठन पंद्रह नवंबर दो हज़ार ईस्वी को हुआ। आंसर ए हो जाएगा, ऑप्शन ए, पंद्रह नवंबर दो हज़ार ईस्वी को। बिहार से अलग हो गया था, ठीक। और पैंतालीस पॉइंट एट जीरो परसेंट बिहार का झारखंड है, ठीक, वर्तमान झारखंड, और बिहार था आपका पचपन परसेंट। नेक्स्ट है आपका झारखंड विधानसभा में सदस्यों की कुल संख्या कितनी होती है। झारखंड विधानसभा रांची में है, इसमें कुल सदस्यों की संख्या है बिरासी, एटी टू। इसमें इक्यासी जो होते हैं, इक्यासी विधायकों का चुनाव किया जाता है इलेक्शन के द्वारा और एक मनोनीत किया जाते हैं, ठीक। नेक्स्ट है आपका तिलैया डैम किस नदी पर स्थित है। तो तिलैया डैम जो है आपका बराकर नदी पर स्थित है और झारखंड की सबसे बड़ी नदी है स्वर्णरेखा और दामोदर दो, और तिलैया डैम बनाया गया है आपका बराकर नदी पर। नेक्स्ट है आपका कोयला कारो जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है। तो कोयला कारो जल विद्युत परियोजना झारखंड राज्य में स्थित है जी। और झारखंड में सबसे बड़ी कोयले की खान कहाँ पे है? तो ये है आपका झरिया में, ठीक। झरिया कहाँ पे है? धनबाद में, जहाँ पे गैंग्स ऑफ वासेपुर हुआ था। <laughs> आपको देखे ही होंगे, नहीं देखे तो देख लीजिए एक बार। नेक्स्ट है आपका पांचवा, सिकनी कोयला परियोजना झारखंड के किस जगह में स्थित है? तो सिकनी कोयला परियोजना जो है झारखंड में लातेहार में स्थित है। कहाँ पे? लातेहार में। अब मैं आपको एक क्वेश्चन दे रहा हूँ, उसे कमेंट में बताइएगा कि झारखंड की औद्योगिक राजधानी किसे कहा जाती है। झारखंड की औद्योगिक राजधानी किसे कही जाती है, ठीक, ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। ऐसे ही विभिन्न एग्जामों से पूछे गए प्रश्नों को देखने के लिए और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पाने के लिए, चाहे वो जे एस एस सी का हो, जे पी एस सी का हो, चाहे यू पी एस सी का हो, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आप सरकारी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाले हैं इस चैनल में आने वाले फ्यूचर में। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय। पढ़िए अपने हक के लिए लड़िए, खुद भी आगे बढ़िए, देश और राज्य को आगे बढ़ाइए। एंड बाय। आंसर दीजिएगा, औद्योगिक राजधानी झारखंड की कहाँ पर है।